हाय दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी सी mango Kulfi. वो भी कम टाइम में बनाएँगे बिना गैस को यूज़ करें। चलिए बनाना शुरू करें। दो तरीके से बनाने वाले हैं हम, ice cream मोल्ड के साथ और बिना ice cream मोल्ड के। इसे बनाने के लिए मैंने हाफ़ के जी मैंगो लिया है, एक ही मैंगो हाफ़ के जी का है। तो सबसे पहले इसको ऊपर से हल्का हल्का छील लीजिए और जिस तरीके से आप अमरस बनाते होंगे तब छीलते हैं, उसी तरीके से छील लेना है हल्का हल्का। और ऊपर से इसका गद्दा इस तरीके से निकाल लेना है और गुठली को अलग कर लेना है, जैसा आप अमरस में करते हैं उसी तरीके से इसमें भी आपको कर लेना है। तो अब ये तैयार है हमारा। अब देखिए इसके साथ ही हम अमूल फ्रेश क्रीम लेने वाले हैं। ये नॉर्मली आपको किसी भी शॉप पे मिल जाएगी। ये 250 फिफ्टी एमएल की रहती है, इसकी प्राइस 60 टू 65 के अप्रॉक्सीमेट रहती है। तो आप आस पास ही किसी भी शॉप से इसको ले लीजिएगा। अब इसको हम इसमें ऐड कर देंगे मैंगो के साथ साथ। तो क्वांटिटी एक बार और बता देती हूँ, 500 केजी हमारा मैंगो है और 250 ml हमारा अमूल फ्रेश क्रीम है। तो ये हमने इसके अंदर ऐड कर दी है। अच्छे से क्रीम पूरी हमने एक साथ ही डाल दी है इसके अंदर। अब इसके अंदर हम शुगर ऐड करेंगे। शुगर की क्वांटिटी मैं आपको बताऊँ तो 10 से 12 चम्मच मैंने चीनी ली है। आप ज़्यादा मीठा चाहते हैं तो थोड़ी शुगर और बढ़ा सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने इसमें शुगर ऐड कर दी। अब दूध ऐड करेंगे तो दूध की जो क्वांटिटी रहेगी नॉर्मल दूध रहेगा, क्वांटिटी 250 फिफ्टी एमएल रहेगी, जितनी हमारी क्रीम थी उसके बराबर ही रहेगी। दूध ज़्यादा ऐड नहीं करना है, नहीं तो ice cream में बर्फ़ बर्फ़ सा हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने इसके अंदर दूध भी ऐड कर दिया है 250 फिफ्टी एमएल नॉर्मल दूध है, ना ज़्यादा उकाला हुआ है ना का ठंडा दूध है, नॉर्मल दूध लेंगे। अब इसको हम मिक्सर ग्राइंडर में इस तरीके से निकाल लेते हैं क्योंकि हम इसको ग्राइंड करने वाले हैं, जिससे अच्छे से मिक्स हो जाए ये। तो चलिए अब इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं मिक्सी में डाल के। तो देखिए इसे ग्राइंड कर लिया है हमने, पेस्ट तैयार है, घोल तैयार है हमारा ice cream का। देखिए कितना गाढ़ा गाढ़ा सा हुआ है। तो इस तरीके से ये आपको करना है क्योंकि अगर ज़्यादा पतला रहेगा तो ये बर्फ़ सी बन जाती है, फिर आप बोलेंगे कि कम टाइम में बनी लेकिन ice cream अच्छी नहीं बनी। तो इस तरीके से आपको करना है। ice cream मोल्ड लिया है मैंने। अगर आपके पास ice cream मोल्ड अवेलेबल नहीं है तो किसी बॉल में, डिस्पोजल कप में, ग्लास में आप किसी में भी इस ice cream को जमा सकते हैं। तो अभी मेरे पास ice cream मोल्ड अवेलेबल है इसलिए मैं इसके अंदर जमा रही हूँ। तो सब में इक्वल इक्वल आपको डाल देनी है ice cream का जो घोल आपने तैयार किया है, पेस्ट तैयार करा है। तो इस तरीके से हमने सब में इक्वल इक्वल डाल देना है। देखिए देखिए कितना बढ़िया सा तैयार हो गया है और इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा है। आप इजी वे में घर पे बना सकते हैं। ये बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद आता है और ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है। मैं भी मोस्टली यही ice cream बनाना प्रेफर करती हूँ क्योंकि मैंगो इस टाइम पे बहुत अवेलेबल रहते हैं और सब पसंद भी करते हैं। तो आप भी इसे ट्राई कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलिएगा। चलिए देखिए इसमें हमने इक्वल इक्वल डाल दिया है। अगर आपके पास स्टिक अवेलेबल है तो स्टिक यूज़ कीजिए, लेकिन मेरे पास मोल्ड की ही स्टिक अवेलेबल है तो मैं वो यूज़ कर रही हूँ। तो सब में हम मोल्ड स्टिक लगा देते हैं। देखिए इस तरीके से।
अगर आप कोई डिस्पोज़ल में बना रहे हैं तो उसमें आप वुडन की स्टिक यूज़ कर सकते हैं। देखिए, इसको आठ से दस घंटे के लिए आपको जमाने के लिए रख देना है फ्रीज में। आठ से दस घंटे में ये बहुत अच्छे से जम जाती है, क्योंकि आपको बहुत ही अच्छे से जमानी होगी है, क्योंकि ये थोड़ा घोल इस तरीके का होता है कि जल्दी से जमने में नहीं आता है। तो आठ से दस घंटे तो आपको इसको मिनिमम फ्रिज में रखना ही होगा। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि रात को बना के रख दें और सुबह चेक कर लें। तो अब ये हमारी ice cream बन, हमने जो बची हुई घोल था वो हमने डिस्पोज़ल में डाल के रख दिया है और बाकी मोल्ड में रख दिया है। चलिए अब हमारी ice cream बनकर तैयार है, हम चेक कर लेते हैं। देखिए, अगर आप चाहें इस तरीके का मोल्ड हो तो इसको थोड़ी देर पानी में रख दें, जिससे ईजी वे में ये निकल जाएगा। देखिए इस तरीके से, देखिए कि वाह कितनी बढ़िया ice cream बनी है। देखने के साथ साथ ये खाने में भी बहुत ही यमी बनी थी। इस तरीके से हमने सारी ice cream निकाल ली थी और ऐसे ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी। बचे हुए जो डिस्पोज़ल हैं हमारे, अब इसमें देखिए इस तरीके से कट लगाना है आपको कैंची से, और इसका जो ऊपर का डिस्पोज़ल है वो वो उतार लेना है और ice cream को अलग कर लेना है। आप चाहें तो वैसे पानी में डाल के भी निकाल सकते हैं, लेकिन डिस्पोज़ल का हमें दोबारा कुछ नहीं करना था, इसलिए हमने कट कर लिया है और इस तरीके से निकाल लिया है ice cream को, और नाइफ़ से इस तरीके से कट कर लिया है दोनों डिस्पोज़ल की ice cream को, और ये बढ़िया सी ice cream तैयार है।